Hey guys, welcome back to this another new video. दोस्तों मैं हूं सुशांत, आप सभी को हमारे चैनल पर फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Sugargliders के ऊपर। पहले भी मैं एक बहुत सारे वीडियो में अपलोड किया हुआ हूं मेरे चैनल पे Sugargliders के बारे में। तो दोस्तों Sugargliders जो होता है वो एक बहुत सी क्यूट सा एक जानवर होता है। और ये जो जानवर है दोस्तों ये इंडिया में हमारा नहीं मिलता है, ये बाहर ऑस्ट्रेलियन एक जानवर है जो कि रात को ही ज़्यादातर निकलते हैं और रात को निकलना ही ये ज़्यादा पसंद करते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि <clears throat> इस इनके जो लाइफ साइकिल होता है किस कैसे होते हैं और ये आ, इनको क्या खाना पसंद है और इनको breeding इनका जो breeding साइकिल है वो कैसा है। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरा ही डिटेल्स में हम बात करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए, पूरा ही वीडियो को देखिएगा। चैनल पे आप अगर नए हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों sugarglider, आप जिस तरह से नाम आपको आ, नाम आप जो बोल रहे हैं sugarglider, इस तरह से ये लोग भी बहुत ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं। नाम के बराबर ये मीठा बहुत खाना पसंद करते हैं, यानी कि ये बहुत सारा मीठा चीज़ ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही मतलब पसंद करते हैं। <clears throat> इसके साथ साथ दोस्तों आ, बहुत सारे फ्रूट आते हैं। पहले चलिए डाइट के बारे में हम बात करते हैं कि ये लोग क्या खाना पसंद करते हैं। तो दोस्तों ये लोग जो है बहुत सारे आ, नाम के हिसाब से मीठा ही खाना तो ये पसंद ही करते हैं। इसके साथ साथ हम डिटेल्स में बात करेंगे ये क्या खाते हैं, क्या हम खाना दे सकते हैं जो कि इनको बहुत ज़्यादा पसंद होता है। पहला चीज़ है दोस्तों, ये फ्रूट बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। जो जो भी जितने भी मीठे फ्रूट होते हैं ये लोग बहुत ज़्यादा उतना पसंद करते हैं। एग्जाम्पल तौर के हिसाब से हम बात कर लेते हैं। आ, ये बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। अभी गर्मी का टाइम है तो ये बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तरबूज बहुत पसंद करते हैं इस टाइम। और इस टाइम मिलता है दोस्तों जो आम है, मैंगो है, ये भी बहुत शौक़ से खाते हैं, बहुत अच्छी तरह से ये मैंगो भी खाते हैं। मीठा मतलब जो राइप वाला मैंगो होता है, जो पका हुआ मैंगो होता है, ये आप अगर देंगे तो ये बहुत ही शौक़ से खाते हैं, बहुत ही अच्छी तरह से ये पूरा ही मतलब एक रात के अंदर ही ख़त्म कर लेते हैं। और दोस्तों ये इनको आप फ्रूट में आप दे सकते हैं, एप्पल दे सकते हैं और <clears throat> थोड़ा बहुत अंगूर भी खा लेते हैं। अंगूर तो फ़िलहाल थोड़ा सा खट्टा रहता है, फिर भी ये खा लेते हैं, अंगूर भी खा लेते हैं। और दोस्तों ये इसके साथ साथ आप पपाया भी दे सकते हैं, जो राइप वाला पपाया होता है वो भी आप दे सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी तरह से ये पपाया भी खाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारे जो मीठे फ्रूट जितने भी मिलते हैं दोस्तों, आप इनको प्रोवाइड कर सकते हैं। आप आ, मतलब <clears throat> जितने भी मीठे फ्रूट होते हैं आप इनको दे सकते हैं। और एक बात है दोस्तों, इनको आप सेरेलैक भी दे सकते हैं। सेरेलैक जो भी हमारे जो छोटे बच्चे जो खाते हैं, हमारे ह्यूमन के जो छोटे बच्चे हैं, इंसान के इंसान वाला, वो भी आप दे सकते हैं। वो भी बहुत ही अच्छी तरह से ये खा लेते हैं। बड़े भी खाएंगे, आपके अगर breeding हुआ है, बच्चे हैं तो भी वो खा लेते हैं। सेरेलैक कोई भी फ्लेवर का हो, इनको आप दे दीजिए। बहुत ही जल्द ये पूरा ही साफ़ कर लेते हैं बर्तन, ठीक है। तो इसके साथ साथ दोस्तों और नॉनवेज में ये ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि ये जब जंगल पे रहते हैं तो बेसिकली ये एनिमल प्रोटीन के ऊपर ये ज़्यादा मतलब रहते हैं। इधर उधर के मतलब जो कीड़े मकोड़े होते हैं ये सब खाते हैं। तो आपको अगर आपके आसपास अगर किसी के पास मील वार्म, सुपर वार्म्स, इस तरह की वॉर्म्स वगैरह मिलते हैं, इनको भी आप ये वॉर्म्स वगैरह दे सकते हैं। ये भी वॉर्म्स इन, इनके लिए नॉनवेज की तरह है, ये बहुत ही पसंद करते हैं, वो ये वॉर्म्स भी पसंद करते हैं, ये भी ज़रूर खाते हैं वॉर्म्स, ठीक है। तो दोस्तों ये आप और और दो, अगर आपके पास वॉर्म्स नहीं मिला है तो आप एक काम कर सकते हैं, जो बॉइल्ड एग होता है दोस्तों, बॉइल्ड एग भी आपको दे सकते हैं। जो एग का जो यॉक होता है, यॉक इनको आप मत दीजिए, जो वाइट वाला हिस्सा होता है अंडों में बॉईल करके वाइट वाला हिस्सा को इनको खाने दीजिए, ठीक है। <clears throat> तो वो भी एक एनिमल प्रोटीन की तरह इनके काम करेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया खाने पीने के ऊपर। तो चलिए दोस्तों इनको आप हम आप किस तरह से रख सकते हैं, कितने साइज़ के केज पे आप रख सकते हैं, ये चलिए दोस्तों बात करते हैं। तो दोस्तों इनके लिए साइज़ जो है एक एक जोड़े के लिए, मतलब एक पेयर के लिए जो साइज़ है, रिक्वायरमेंट है, वो आप इनको minimum to minimum four feet या फाइव फीट के केज पे रखना है, ताकि ये अच्छी तरह से घूम फिर पाएंगे। और दोस्तों केज का सेटअप कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। आप लोग ये देख सकते हैं जिस तरह से वीडियो में मैं एक बॉक्स में बॉक्स दिया हुआ हूँ और इन इसके अंदर वो रहते हैं, छुपते हैं, मतलब ये ज़्यादातर रात को निकलते हैं और जो पेड़ के जो खोले होते हैं वो उसमें से रहते हैं, खोले में रहते हैं, पेड़ के खोले में। तो इस तरह से बॉक्स आप प्रोवाइड कीजिए जो कि हाइडिंग प्लेस की तरह हो और ये हाइडिंग प्लेस में तरह से रहते हैं और अच्छी तरह से ये मतलब छुप जाते हैं। तो इस तरह से ये रहते हैं और थोड़ा बहुत इनको आप खेलने के लिए कुछ चीज़ें इनके लिए लगा दीजिए, ये अच्छी तरह से रहते हैं। और जो दोस्तों breeding जो होता है, breeding ये कैसे करते हैं मैं आपको थोड़ा आपको आइडिया दे देता हूँ। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये जो, जो मेरा जो Sugarglider है ये आप देख सकते हैं, ये मेटिंग अभी कर रहे हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अगर मेल फीमेल एक केज में रखते हैं तो ऑटोमेटिकली ये breeding कर जाते हैं। डेढ़ साल के अंदर ये ब्रीड कर लेते हैं, एक डेढ़ साल के अंदर, एक साल तो नहीं, डेढ़ साल में ही अच्छी तरह से breeding कर लेते हैं। और breeding पे करने के बाद ये एक महीने के अंदर इनके जो पाउच होता है, फीमेल में पाउच होता है, मैं पहले भी बताया हुआ हूँ, उसमें से बच्चे रहते हैं और बच्चे को ग्रो होने में तीन महीना लगता है और तीन महीने के अंदर बच्चा पाउच से बाहर आ जाता है और सेल्फ फीडिंग के लिए रेडी हो जाता है। तो दोस्तों ये था Sugargliders के ऊपर थोड़ा बहुत आपको जानकारी मैं दे दिया। और और दोस्तों आपको मैं बताता चलूँ, आप अगर टेम करना चाहते हैं Sugargliders को छोटे एज में करिए। वैसे भी आपका आपका अगर घर पे breeding होता है तो ये जो बच्चे आपके पास होते हैं ये ऑटोमेटिकली आपके साथ टेम भी हो जाएगा। अगर आप रेगुलर इनको पकड़ते रहें तो अच्छी तरह से ये टेम हो जाते हैं। ये आप देख सकते हैं दोस्तों पाउच में किस तरह से बेबी रख के जो माँ है, जो फीमेल है, इस इसके पाउच से थोड़ा दो बच्चे निकले हुए हैं और ये बच्चे जो है पाउच में अभी अभी निकले हुए हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपके Sugarglider की breeding भी अच्छा हो जाएगा। ऑटोमेटिकली आप इनको खाना पीना अच्छा दीजिए और इनका breeding भी आपको अच्छा मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर हमें कमेंट में बताएं। चैनल पे अगर पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगले।